बच्छो गुड मॉनिक हम लोग कर रहे थे chapter 7 from the window इसमें हम उमाना की जर्नी के बारे में कर ले थे पहले हम 16 माई में हमने पढ़ा था कि उमाना ने कहा कैसे जर्नी की उसके बाद हमने 17 माई के बारे में पढ़ा था lesson 7 में इसमें हम आगे पढ़ेंगे bridges के बारे में हमने level crossing के के बारे में पढ़ा था कि यहां पर road और railway track same level पर होता हुसे level crossing की है थे थीक, उसके बाद हमने उमाना ने अपनी जर्मी में लिखा था bridges के बारे में, तो bridge क्या होते हैं हमने वो भी पढ़ा था जो matter bridge के बारे में पढ़ा था फिर हमने देखा था कि वहाँ पर जो जहां पर उसका train का bridge था, उसके साफ नहीं cement bridge था तो bridge क्या होता है, path made over the road or river to cross it जिसे हम bridge कहते हैं इसे तरह ही railway line में जैसे समंदर है जा फिर river को cross करने के लिए railway line का जो metal bridge बना होता है तो इसके बार में पढ़ाता है, आज हम पढ़ेंगे tunnels क्या होती हैं basically tunnels जैसे जो mostly पहाड़ी रास्ते होते हैं पठार वगरा होते हैं, वहाँ पर जब हमें उस पहाड़ को cross करना होता है, तो उसके लिए हम लोग tunnel बनाई जाती है, कि जो train है, एक side से जाती है, उस tunnel में ऐसे खोद के रास्ता बनाया जाता है, और दूसरी side से वो निकलती है, ठीक है तो यह होती है tunnels, tunnels basically हम बोल सकते हैं कि हमें जो mountain है उसको cross करना है तो ऐसे तो cross कर नहीं सकते, तो वो क्या करते हैं, कि उसको थोड़ा सा खोद कर, वहाँ पर एक सीधा road बना देते हैं, जिस पर track बिच्छा देते हैं, कि हमें अगर इस mountain के दूसरी side जाना है तो उसके जो आप, जो जो सुरंग सा बना हुआ है उसमें से निकल के, हम mountain की दूसरी side पर चले जाते हैं, हम लोग कहते हैं क्या कहते हैं, टर्नल्स कहते हैं ठीक है, चलिए देखते हैं, उमाना क्या लिखती है उमाना ने लिखता है, लिखा है कि last few hours have been so exciting after breakfast, I climbed up to upper upper birth to read high comics, तो माना कहते है कि Sunil ने उसे कुछ comics books story books देती पढ़ने के लिए, तो last के जो hours थी, last का time था बड़ा अच्छा तो उसने breakfast किया, और अपर बर्थ मैंने बताया था, आपको जो seat जो railway में बैटने के लिए जब सोने के लिए, रेस करने के लिए जो seats होती है, अपर बर्थ ऊपर वाली seat है, वहाँ चली की, और अपनी book पढ़ने लगी, it was bright it was bright sunny outside के, थी बहुत ही तेज दूप, बड़ा ही bright सा दिन था, suddenly everything became dark, suddenly क्या हुआ, सब कुछ काला हो गया, अंदेरा हो गया, it was, I was felt a little cold inside, देखो एकदम से, एकदम से वह कह रही है कि बहुत ठंडा, बहुत गरम था, sunny bright day था, एकदम से सब black हो गया, तो मुझे ठंड भी लगने लगी, वो सुरंग से नीचे से जा रही थी, वो आगे हम देखते हैं कि पहले उसको पता चला, वो कहां से निकल रही है I was afraid, अभी एकदम से एक दिन था, फिर अंदेरा हो गया तो वो डर भी गई, then the lights in the train came on, तो क्या होगा, जब अंदेरा हो जाता है तो जो lights है train की own कर देंगे, but outside it was very dark, train की light own कर देंगे, तो train में light हो गई और लेकिन जो बाहर था बहुत अंदेरा, someone said, लेकिन फिर किसी ने मुझे बताया, we have entered a tunnel, तो हम एक tunnel एक सुरंग से निकल रहे हैं this goes right through the mountain तो tunnels की कहां से निकलती है, mountains जैसे मैंने अभी बताया, जैसे mountains को cross करने के लिए, एक सुरंग सी बनाई जाती है, कि पूरा वहां से पूरा train निकल जाए, तो इसको tunnel कहते हैं, ठीक है, यूँकि अंदर mountain के अंदर होती है, तो इसमें काफी dark था, और ठंडा भी था, ठीक है, तो उसको माना को किसी ने बताया, कि इसलिए dark है, क्योंकि हम लोग कहां से गुजर रहे हैं, हम लोग tunnel से गुढ रहे हैं, the tunnel seems to go on and on, tunnel पूरा पहाड में cross करना था, तो tunnel ऐसे लग रहा था, खतम ही नहीं हो रही है, tunnel बहुत लंबी थी, मत उसे बहुत लंबी थी, then suddenly then just as suddenly we were in the day night again, तो कहते हैं, ऐसे हम लोग पूरा cross करते हैं, बहुत time लगा, उसके बाद हम लोग फिर दिन की रोशनी में आगे, outside it was sunny तो बाहर क्या था, बहुत ही sunny दिन था, the train had crossed the tunnel, train ने cross कर लिया tunnel को, अपा explain that we were on the other side of mountain, तो पापा ने बताया कि जो tunnel थी, इसमें हम लोग को train से एक रोश कर लिया अब हमने जो पूरा सा पहाड था mountain का, उसको cross करके अंदर से, जिसने थोड़ा time लिया और हम mountain के दूसरी side पहुँच गए हैं तो mountain के दूसरी side पहुँचने के लिए क्या बना दी गई थी tunnel बना दी थी, ताकि हम अराम से उस पहाड की जो सुरग बना दी थी, उससे हम उस पहाड के दूसरी side पहुच जाएं तो पपा ने उसके अपपा ने बता दिया कि बेटा हम लोगों ने tunnel cross कर लिया है, ठीक है पपा अपपा explained that we were on the other side of mountain, since then we have passed through four smaller tunnels, now it was enjoying going through the tunnels कि उसके बाद फिर हमने चार ओर tunnels को cross किया, तो अब क्या था उमाना को डरने ही लग रहा था, और उसे वो बहुत ही excited हो जाती थी, एकदम से जब dark होता था, तो वो बहुत excited हो जाती थी, कि वो क्या cross करने लगे है tunnel cross करने लगे है आगे question, have you ever been through the tunnel, how did you feel तो उन्होंने पूछा कि आपने कभी tunnel cross की है, तो आपको कैसे कैसा लगा था, आपको scary था आपने enjoy क्या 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 yes, I have beginning I have beginning to use in beginning, I am very scary but after that I am enjoying it तो कहता, yes I have cross so many tunnels while going goa, और जहां भी आपने tunnel cross किया तो आप लिख तो cross किया तो नो लिख तो, the route from goa and kerala has total 2000 bridges and 92 tunnels, why do you think that there is so many bridges and tunnels, के दे goa से जब हम लोग कैरला जाते है तो 2000 bridges है, 92 tunnels है, अब आप ये बताओ कि इतना tunnels और bridges उन्होंने क्यों बनाए गए है, देखो पहले Ahmedabad जाते, Ahmedabad से goa goa से kerala, कितना दूर का है, कहाँ goa कहाँ kerala तो कहते हैं, इस route में as a route from goa to kerala along with the sea coast कहते है, गोवा से kerala जो रूट है, वो एक समंदर का रास्ता है तो वहाँ पर रास्ते में जो train को बहुत सारे mountains waterbotties और hills cross करने पड़ते हैं क्योंकि उसे वो सब चीज़े cross करनी पड़ती हैं तो to cross हम दिया रहे सो many bridges and tunnels उनके लिए बहुत से bridge pull बनाय जाते हैं, कि waterbotties को cross कर सकें, और बहुत से mountains और hills और hills को cross करने के लिए क्या बनाय जाती है, tunnels बनाय जाती है तो हमने क्या से है, tunnels क्या होती है tunnels basically mountains जां hills को cross करने के लिए बनाई जाती है ताकि हम अराम से उन mountains और hills को cross कर ले इसके लिए क्या क्या जाता है उसमें इसे एक रास्ता बना दिया जाता है एक सुरंग बनाती जाती है एक mountain hill के एक सिरे से उसके दूसरे सिरे तक ताकि हम train उस फिर जो रास्ते में train का track बिचा देते हैं ताकि वो train समान और लोगों को पेसिंजर को एक सोर से दूसरे सोर तक पहुंचा दे मतब mountain के दूसरे रास्ते में हम दूसरी side हम बहुंचा है उसके लिए tunnel बनाई जाती है ठीक है और आगे क्या है चलिए आगे फिर उसने बोला है कि अब उसने बोला है कि imagine if on the way there have been no tunnels मान लो कि हम कहते हैं कि tunnel of breezes बहुत help करते हैं हमें cross करने के लिए जैसे गोवा से केरलाव हो गई तनी दूर का रिष्टा था और समुंदर भी पढ़ता था पहार भी पढ़ते था हिल भी पढ़ते मान लो अगर पूरे रास्ते में कोई bridge नहीं है तो mountain में है तो क्या होगा तो it is very एक तो बड़ा तो भाई यहरी जाना पड़ेगा भी इतना मतब bridge भी नहीं है पोसिबल नहीं है क्रोस करना ट्रें से बिलकुल क्रोग हम लोग bridge cross नहीं करेंगे टर्नल क्रोस नहीं करेंगे तो कैसे पहुंचेंगे पोसिबल नहीं है आगे वो बताती है वाना and now it is afternoon और उनका lunch time हो का है उन्ड़ी वड़ा खाया we bought from Upadi station से उन्होंने क्या किया कि जो करनाटक में आता है वहान इडली वड़ा उन्होंने ले लिया और आगे वो बताती है वी आलसो बोट सम बनानास भी ले ली उन्होंने इस बनानास आ वहरी small and very tasty बनानास जो थे छोटे थे और बहुत ही टेस्टी थे the scene outside has been changed अब outside जो बाहर का जो scene था वो फिर change हो गया now we can see many coconut trees अब coconut trees south में बहुत जादा coconut होते है तो कहती है मैंने बहुत जादा coconut tree देखे green fields है अब हरे आली हरे आली हरे थी अम्मा says that these are paddy fields paddy fields मतलब rice के fields है जो हरे आली वाले खेता आप दिखा यहां पर क्या पैदा कर रहे हैं लोग चावल पैदा करें house and villages look very different वहां के गर वहां के जो गाओं थे वो भी बहुत डिफरेंट थे many people are wearing white and cream color दोतीज और साडीज और वहां के जो लोग हैं साओत में जादा दोतीज वाइट दोतीज और कुड़ता और ladies जादा साड़ी डालती हैं तो माना ने बताया कि उसने वहां के लोगों का रहन से हैं उन लोगों का जो कपड़े वगरा थे सब बहुत ही different the many people who were with us from Ahmedabad had got off के थे Ahmedabad से कुछ लोग हमारे साथ बैटे थे उन लोगों के भी उतरने का time हो गया थे people people have also got on the train from the different station दूसरे stationों से लोग चड़े भी थे Sunil family are getting off at Kodikoot तो Kodikoot में क्या Sunil की family क्या getting off मतलब उतर गए थे which comes at around the 600 o'clock जो 600 o'clock के according मतलब 6 बजे का time था Sunil की family जो Kodikoot है वहां पर उतर गे थी we have exchange addresses हमने जो अपने दूसरे के घर के पते भी exchange है plan to meet at Ahmedabad क्योंकि Sunil की family भी Ahmedabad से चड़ी थी तो वह friend होगे तो उनने बोला कि चलो हम friend है हम friend बन गी है अब Ahmedabad में हम मिलेंगे you will also like Sunil and Ann तो वह कहती है माना कहती है राधा आप डाइरी में उसने लिखा कि आप भी Sunil और Ann से मिलके बहुत कुछ होगे which language do you speak at home तेखो आप mostly बहुत सी language गुजराती English Hindi Punjabi बहुत सी घर हो में तमील तैलगु मले आलम लग लग और लैंगे जूस करते हैं mostly हम मैंने लिग गया spoke Hindi and English आप कुछ भी लिख सकते हैं Hindi भी लिख सकते हैं Punjabi जो भी है आपको आप लिख सकते हो ठीक है on the way from Gujarat to Kerala Umana train went through several states of states of country find out the list of the list which states it crossed अप देखो जो Umana ने गुजरात से मत आमदाबा से Kerala तक की जननी की तुछ ने काफी states बताएं बताओ कौन कौन सी states है पहली है महराष्टरा थी फिर गोवा फिर करनातक और फिर जाके करला आया था did you ever have a coconut water आपने कभी coconut का पानी पिया देखो बहुत healthy होता है coconut water हां तो आल्मोस सब लोगों ने पिया होता है how did you find it disturbed तो आपको कैसा लगा है तो बहुत ही sweet सा टेस्ट होता है और बहुत healthy होता है हम सब को पीना चाहिए अब देखो यह drawing work है try a coconut tree discuss in your class about it अब आप अपने जो coconut tree के बारे में बता सकते हैं अब देखो कितना weather change हुआ है पहले dry fields थे जब वो एमदाबास से बैटी फिर green fields होगी गोवा के पास आके फिर उसने coconut trees उसे देख रहे हैं पैटी fields देख रहे हैं कितना उसने describe अच्छे से माना ने अपनी डाइरी में एक एक चीज एक एक weather को मतलब देखो weather changes जैसे जिस तरह से वो केरला की साइड जारी उसमें weather change कितना आया है ठीक है आगे छोटा सा यह रह गया हमारा exercise इसमें उसने बोला ह कि हमें language बताने है find out in which state language is spoken जैसे मले आलम कैरला में बोली जाती है कौंकनी कहां बोली जाती है गोवा में बोली जाती है मराथी महराष्ट्रा में बोली जाती है गुजराती गुजरात में बोली जाती है करनाटिक अब देखो आपको यह भी चीज़ें याद रखनी महाराष्ट्रा में माराथी, गुजरात में गुजराती और करनाटका में करनड यह भी आपको पता होना चाहिए अब रात हो गई है जी, we have also start packing up क्योंकि अब उन्हें की उतरने का टाइम हो गया है तो उन्हें भी अपना सारा समान जो बेड़ शीट वगएरा ट्रेन में भी चाहिए होती है जो उनका लंच बोक्स होते हैं, बुक्स जो पढ़ने का जो उनके खेलने का समस्ब उन्हें पैक करना शुरू कर दिया है, ट्रेन विल भी रीच है, कोटियाम इन अबाउट त्री आज, अब कोटियाम में उन्हें उतरना है, वहां तीन गेंटे में ट्रेन पहुंच जाएगी, ठीक है, आगे उसने पर टू नाइट, we will go to वली अम्माज हाउस, वली अम्माज मतलब मासी, उनकी जो मम्मा की सिस्टर है, उनके घर जाएंगे, तुमारो वी विल टेक अबस और अम्मू अम्माज हाउस, तो हम अगले दिन बस लेंगे, वली अम्मा मतलब मासी के घर से तो नानी के घर पहुंच जाएंगे, वी आल क्वाइट है, वी इतना लंबा ट्रेवल किया है, तो हो कहती हम तो बहुत थगे, आफर आल, we have been on the train for the two days, किते दो दिन से हम लोग ट्रेन थे थे, अब थगे है, वाट है लोग जाएंगे, बहुत ही लंबा रास्ता था, it has been, we had lot of fun, लेकिन मज़ा बहुत आया, I will put my diary away now, अब कहती मैं थगे हूँ तो मुझे डायरी नही ल उल्ष, amasy बोलते हम हमारी जो mother's, mother को क्या बोलते है, nani बोलते है, father's, sister's को क्या बोलते है वाट, father mother को दादी बोलते है, यह हमारा ओमाना की जर्नी थी वो पहुँचे गए नानी के गर, बद All thisica Mark ㅇके जर्नी खतम हो गएंगे उसके बाद आपको tunnels क्या होती है मेन ये भी पूछा जा सकता है और bridges के बारे में ये सब चीजें और level crossing ये सब चीजें आपनों को ध्यान में रखनी है चलिए जल्दी मिलते हैं next chapter के साथ ओके बाई thank you